हेलो दोस्तों आपके हमारी यूट्यूब चैनल पर स्वागत है फ्रेंट्स आज हम लोग इंटरनेशनल मदर लैंग्वेज डे जो की 21st को बनाया जाता है आज हम लोग उसके बारे में करेंगे फ्रेंट्स तो आएए चलिए हम अपना वीडियो स्टार्ट करते हैं बिना किसी टाइम को वेस्ट किये हुए फ्रेंट्स इस तो प्रेंट्स यह जो अंतराष्ट्र मात्र भाशा दिवस ===W Wrap न च्टक को अंतराष्ट्र मात्र दिवस भाषा के रूप में मना जाता है यह इंडियन मिनिस्ट्र के देश hoa वी विबित्ताओं को उजागर करने के के यह प्रतेग वर्ष 21 फरवरी 2020 को लुए मातर दिवस भासा के रूप में इंडियन मीनिश्टिर के देश में भाषा ही वीदता को उजागर करने के लिए 21 फरवरी को मातर भासा के रूप मना गया कि सबी लोग अपनी भाषा अंतराष्ट्री भासदिवस को अप्लोग सबी लोग पढ़ सकें तो जो अंतराष्ट्री भासा का ये मात्र दिवस ये दो हजार बेस सईयोंक तो राष्ट द्वारत चुना गई है विशे लैंग्वेज विदाउट बॉर्डर यानि लैंग्वेज की कोई सीमानी है वो लैंग्वेज कहीं भी बोली जा सकती है अगर देखा जाए बंगाली बोली जाती है किसी स्टेट में फिर हिंदी बोली जाती है और WordPress वह बहुत सारी भारत के लिए इस भाषा में मैं तो है देखिए भारत अनेक्ता में एक्ता का देश है इस सिद्धान के तहत अपनी सांस्कृतिक विरासत का सदेव अभारी है जिसमें विभीन भाषा हैं विशेज भूमिका निभाति है भारत में 2000 जन्गर्णा के अनुसार ओफिशल तौर भारत में 22 भाषाओं को मानेता दी गई है परंतु 1635 मैंने बिल्कुल सही का आपने सही सुना 1635 तरक संगत मात्र भाषाएं और 234 मानने योग भाषाएं भारत में बोली जाती है यह संदर्व भारत में अंतराष्ट के मात्र भाषा को विशेश मुहत्पूंड बनाता है देखे जैसे कि फ्रेंट्स हमने आगे यह फोटो एक डिस्प्लेय कर रहें जिसके तुरू आप समझ सकते कि इंडिया में काफी तरह की भाषा बोली जा सकती है और अलग-अलग तरह की भाषा हैं हमारे देश में बहुत सारी भाषा भी विवित्ताय भी पाए जाती है तो 10.7 करोड लोग 18% से जादा है दो भाषा बोल सकते हैं और अगर हम लोग इसको देखे जाई इसकी जो प्रश्ट भूमे यह चालू कहां से तो हुआ यह दिवस को बनाए जाने के पीछे बांगला देश में बहुत आतेहासिक घटना मानी जाते है धाका में हुए कह आतेहा प्रदर्शन कारियों ने सुनने की बज़ा पाकिस्तान ने उन पर गोलिया बरसा दी थी जैसे कि आप दे सकते हैं फोटो में डिस्प्ले की गई है और देखा जा सकता है कि महिलाओं ने और समासेवी लोगों ने और यूनिवर्सिटी के विद्यार्तियों ने किस तरह अंदोलन में भाग ले रहे तो उन्हों कहें भी नी रुके उन्होंने अपना प्रदर्शन जारी रखा आखिरकार सरकार को उनके आगे जुकना पड़ा और बांगला भाषा को आधिकारिक दर्जा देना पड़ा विश्व में सबसे बड़ी भाषा ही अंदोलन के रूप म मनाये जाने की गोशना की इसी प्रकार इस दिवस के शुरुवात हुई